अपनी किताब इमरजेंसी की इनसाइड स्टोरी में वरिष्ठ पत्रकार कुलदीप नैयर एक किस्से का जिक्र करते हैं। ग्यारह जनवरी उन्नीस सौ छिहत्तर की बात है। इंदिरा सरकार में रक्षा मंत्री बंसीलाल नौसेना के एक कार्यक्रम में हिस्सा लेने बंबई पहुंचते हैं। बंसीलाल और Sanjay Gandhi की दोस्ती जग जाहिर थी, इसलिए संजय भी साथ में थे। बंसीलाल के रहने के लिए एक स्वीट का इंतजाम किया गया था, होटल वाला स्वीट, जबकि संजय को एक डबल बेडरूम दिया गया। बंसीलाल ने अपना स्वीट संजय को दे दिया और खुद उनके कमरे में सोए। अगली सुबह बंसीलाल ने यह बात नौसेना प्रमुख एस एन कोहली को बताई। उस समय तो कुछ नहीं हुआ, लेकिन शाम को खाने के टेबल पर बंसीलाल ने हंगामा खड़ा कर दिया। अब की बार वजह दूसरी थी। खाने के टेबल पर राष्ट्रपति और उनकी पत्नी, राज्यपाल और उनकी पत्नी, बंसीलाल तथा उनकी पत्नी तथा दो फ्लैग ऑफिसर्स के बैठने की जगह थी। फ्लैग ऑफिसर मतलब नौसेना में वो हुआ पद का भार जो आर्मी के हिसाब से आपको बताएं तो जो जनरल ऑफिसर्स होते हैं उनको नौसेना में फ्लैग ऑफिसर्स कहते हैं। यहां तक कि सेना प्रमुख भी दूसरी टेबल पर बैठे हुए थे। अचानक बंसीलाल ने जिद पकड़ ली। वो चाहते थे कि संजय को भी उनकी टेबल पर बिठाया जाए। कोहली ने उनसे कहा यह प्रोटोकॉल के खिलाफ होगा। नैयर बताते हैं कि बंसीलाल की जैसी आदत थी, वो वहीं खाने की मेज पर गाली गलौज पर उतर आए। कोहली के रिटायरमेंट में महज चंद महीने बाकी थे। उन्होंने वहीं खड़े खड़े अपने इस्तीफे की पेशकश कर दी। मामला सुलझा जब आखिर में हुआ यूं कि बंसीलाल की पत्नी खाने पर नहीं आई और वो सीट Sanjay Gandhi को दे दी गई। भाषा चूंकि दूसरे के दिमाग में कल्पना पैदा करने का जरिया है, इसलिए Sanjay Gandhi ये नाम सुनते ही आपके दिमाग में एक इमेज बनती है। वो शख्स जिसने लोगों को पकड़ पकड़ के नसबंदी करवाई, एक शख्स जो इमरजेंसी का असली चेहरा था, एक शख्स जिसने एक बार बी बी सी ऑफिस पर ताला लगाकर पत्रकारों को जेल में डालने का फरमान जारी कर दिया था, जिसके बारे में कहा जाता था कि वो भारतीय राजनीति का असली युवराज था। आज चौदह दिसंबर की तारीख है। इस रोज उन्नीस सौ छियालीस में संजय का जन्म हुआ था। इस मौके पर हमने सोचा आपको Sanjay Gandhi के कुछ दिलचस्प किस्से सुनाए जाए। नमस्कार, मेरा नाम है निखिल और आप देख रहे हैं भारत के ऐतिहासिक किस्सों कहानियों से जुड़ा रोजाना का कार्यक्रम tarikh. अब एक किस्सा संजय से जुड़ा तो हमने आपको शुरू में आपको सुना दिया, इसलिए दूसरे से आगे बढ़ते हैं। साल उन्नीस सौ पचहत्तर की बात है। दिसंबर महीने में मंगलवार की एक सर्द सुबह अकबर रोड पर एक हाई लेवल मीटिंग चल रही है। इमरजेंसी लागू हुए छह महीने बीत चुके हैं अब तक और कांग्रेस मुख्यालय पर Sanjay Gandhi का लगा है दरबार। आज इसी दरबार में पेशी है उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री नारायण दत्त तिवारी, एन डी तिवारी की। तिवारी अपने साथ दो नौकरशाहों को लेकर पहुंचे हैं। इन दोनों के पास अमेठी और रायबरेली में इंडस्ट्रियल एरिया डेवलप करने की जिम्मेदारी है। संजय के टेबल पर एक नक्शा बिछा है। कुछ देर सोचने के बाद वो तिवारी से यमुना नदी के किनारे एक जगह की निशानदेही लगाने को कहते हैं। इसके लिए तिवारी को तीन दिन का वक्त मिलता है और वो उठकर चले जाते हैं।
दरअसल संजय चाहते थे कि प्रदूषण फैलाने वाली दिल्ली की सभी इंडस्ट्रीज को यमुना के पूर्व में शिफ्ट कर दिया जाए और इसकी जिम्मेदारी दी गई थी जगदीश खट्टर को। खट्टर तब U P state industrial development corporation के मैनेजिंग डायरेक्टर होते थे। खट्टर याद करते हुए लिखते हैं, उस साल कुछ ज्यादा ही ठंड थी, जहां देखो लोग कंबल ओढ़कर बैठे थे। हमें कोई जगह तलाशने में काफी दिक्कत होती थी। दो दिन बाद इसी इलाके में एक मेटाडोर आकर रुकी। Sanjay Gandhi उतरे। कुछ इलाकों की निशानदेही कर संजय को दौरा करवाया गया। जिस इलाके को संजय ने चुना उसे इक्कीसवीं सदी में हम नोएडा के नाम से जानते हैं। खट्टर बताते हैं कि संजय को हर काम की काफी जल्दी थी। उन्होंने तीन दिन में इलाके का चयन कर अगले दो दिन में काम शुरू करने का फरमान दे दिया। खट्टर मुख्यमंत्री एन डी तिवारी के बगल में खड़े थे। उन्होंने तिवारी के कान में फुसफुसाते हुए कहा, सर ये तो बहुत कम वक्त होगा। अब संजय ने जो जमीन चुनी थी वो किसानों की थी। उनसे जमीन का अधिग्रहण होना अभी बाकी था, लेकिन संजय ये सब सुनने को तैयार नहीं थे। उन्होंने खट्टर को तिवारी के कान में फुसफुसाते देखा और पूछा कि क्या कोई दिक्कत है। इसके बाद खुद ही बोले कि चिंता मत करो, सोमवार को बुलडोजर पहुंच जाएंगे और काम शुरू हो जाएगा। ऐसा ही हुआ भी। खट्टर बताते हैं कि काफी दिक्कतें थी, लाल फीताशाही, जमीन अधिग्रहण के नियम कानून, ये सब काम के आड़े आते थे तब। लेकिन संजय ने मन बना लिया था और वो हर हफ्ते साइट पर विजिट भी करते थे और हर बार तिवारी को फीडबैक पहुंचाते। काम की सुस्त रफ्तार उन्हें चिढ़ा रही थी। नोएडा तैयार करने के लिए यूपी सरकार ने एक अलग एजेंसी बनाई थी। इस एजेंसी को वित्त शक्तियां भी मिली हुई थी, फाइनेंशियल पावर्स, ताकि जमीन का अधिग्रहण थोड़ा तेजी से हो। एक रोज जब एजेंसी की फाइल यूपी फाइनेंस डिपार्टमेंट में भेजी गई, उन्होंने फाइल पर सवाल खड़ा कर दिया। कोई एजेंसी अपनी मर्जी से पैसा खर्च करे, ये नियमों के खिलाफ था। इसके बाद खट्टर ने दूसरे तरीकों के बारे में सोचना शुरू किया। तमाम फोन मिलाए और एक रास्ता ढूंढने की कोशिश की ताकि पैसे की दिक्कत सॉल्व हो। इसके बावजूद उन्हें कोई रास्ता नजर आया नहीं। तभी ये खबर संजय के कान तक पहुंची। संजय का एक फोन गया और दो मिनट में फाइनेंस डिपार्टमेंट ने फाइलों को मंजूरी दे दी। खट्टर बताते हैं कि जैसी स्वायत्तता नोएडा के मामले में मिली थी, देश में ऐसा पहले कभी नहीं हुआ था। इमरजेंसी के खात्मे के बाद जब जनता पार्टी सरकार में आई, उन्होंने नोएडा विकास पर एक जांच कमेटी बिठा दी। इस मामले में अदालत की तरफ से Sanjay Gandhi, एन डी तिवारी और जगदीश खट्टर को समन जारी हुए। कई अफसरों पर गाज भी गिरी, लेकिन खट्टर बच गए। क्यों? खट्टर बताते हैं कि उन्हें शुरुआत से इस प्रोजेक्ट के गैर कानूनी होने का पता था, इसलिए उन्होंने फाइल पर हस्ताक्षर करते हुए ये लिख दिया था ये गैर कानूनी काम है। इसी वजह से कोर्ट में वो बच गए। अब सुनिए तीसरा किस्सा। इमरजेंसी के दौरान एक फिल्म बनी थी, किस्सा कुर्सी का। फिल्म में शबाना आजमी ने एक रोल किया था जिसे लेकर कहा गया कि ये गूंगी जनता का प्रतीक है। इस फिल्म को बैन किया गया, इसके नेगेटिव जला दिए गए और इमरजेंसी के बाद इस केस में Sanjay Gandhi को जेल भी जाना पड़ा।
ये किस्सा आप में से बहुतों ने सुना होगा, लेकिन उस दौर में सेंसरशिप का शिकार सिर्फ ये एक फिल्म नहीं हुई थी। शोले की रिलीज का एक किस्सा है। शोले की रिलीज की तारीख रखी गई थी पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पचहत्तर। फिल्म सेंसर बोर्ड के पास थी। जुलाई महीने में सेंसर ने आदेश दिया कि फिल्म से एक सीन हटा दिया जाए, वो सीन जिसमें ठाकुर अपने कील वाले जूतों से गब्बर को रौंद देता है। सेंसर बोर्ड का कहना था कि फिल्म में ऐसा कुछ ना दिखाया जाए जिससे ऐसा लगे कि आम आदमी कानून अपने हाथ में ले सकता है। सेंसर बोर्ड ने सुझाव दिया कि ठाकुर गब्बर को पुलिस को सौंप दे। सेंसर ने एक और सीन में कैंची चलाई। इस सीन में रामलाल ठाकुर के जूतों में कील ठोक रहा होता है। रमेश सिप्पी सेंसर के इस रवैये से काफी खफा थे। वो एक बार कोर्ट जाने को तैयार हो गए, लेकिन फिर एक वकील ने उन्हें समझाया कि इमरजेंसी में कोर्ट जाने का कोई मतलब निकलेगा नहीं। अंत में सीन को बदलने के लिए संजीव कुमार को बुलाया गया, जो तब सोवियत संघ में थे। सीन दोबारा शूट हुआ और तब जाकर फिल्म रिलीज हो पाई। चौथे किस्से पे आइए। वरिष्ठ पत्रकार विनोद मेहता अपनी किताब the Sanjay story में इसका जिक्र करते हैं, जो हम सुनाने वाले हैं। मेहता लिखते हैं कि संजय समय के बहुत पाबंद थे। उनकी हर डेडलाइन एक दिन पहले की होती थी। हर सुबह ठीक आठ बजे एक अकबर रोड पर Sanjay Gandhi का दिन शुरू होता था। अधिकारी आते, अपनी रिपोर्ट सौंपते और ऑर्डर लेकर के जाते। उनकी सरकार में कोई हैसियत नहीं थी, न कोई पद था, लेकिन फिर भी अधिकारी चुपचाप उन्हें सर बोलकर आदेश मानते थे। सर, वो वाला सर। कांग्रेस नेता जगदीश टाइटलर ने बी बी सी से बातचीत में एक बार कहा था कि संजय वक्त के इतने पाबंद थे कि आप उन्हें देखकर अपनी घड़ी मिला सकते थे। अब पांचवा और आखिरी किस्सा संजय की शादी का। खुशवंत सिंह अपनी आत्मकथा Truth Love and a Little Malice में लिखते हैं कि संजय और मेनका की पहली मुलाकात चौदह दिसंबर उन्नीस सौ तिहत्तर को हुई थी। दोनों एक पार्टी में मिले जो मेनका के फूफाजी मेजर जनरल कपूर ने अपने बेटे वीनू कपूर के जन्मदिन पर रखी थी। संजय और वीनू स्कूल के दिनों से दोस्त थे, इसलिए उन्हें भी इस पार्टी में आमंत्रण मिला। खुशवंत लिखते हैं कि संजय लड़कियों की परख तो रखते थे, लेकिन वो हमेशा बचते थे कि कोई उनके परिवार की पहचान हासिल करने के चक्कर में उनके गले न पड़ जाए। मेनका तब सत्रह साल की थी, अपने कॉलेज में ब्यूटी कॉन्टेस्ट विनर रही थी और मॉडलिंग में भी हाथ जमा चुकी थी। यहाँ दोनों की मुलाकात हुई पार्टी में और फिर दोनों अक्सर मिलने लगे। संजय कभी उनके घर जाते, कभी उन्हें अपने घर लेकर के आते। उन्नीस सौ चौहत्तर में एक रोज संजय ने मेनका को इंदिरा से मिलवाया, Indira Gandhi से। उस रोज घर में खाने का प्लान था। मेनका प्रधानमंत्री से मिलने को लेकर के बहुत नर्वस थी और उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि उनसे कहेंगी क्या। आखिर में खुद इंदिरा ने उनसे कहा, चूंकि संजय ने हम दोनों का परिचय नहीं करवाया, इसलिए बेहतर है कि तुम ही बताओ तुम्हारा नाम क्या है और करती क्या हो। खुशवंत लिखते हैं कि इंदिरा को कतई एहसास नहीं था कि ये लड़की एक दिन उनकी बहू बनेगी। संजय इससे पहले भी कई लड़कियों को घर लेकर आए थे। मेनका की मां हालांकि बिल्कुल नहीं चाहती थी कि संजय और मेनका का रिश्ता हो। उन्होंने मेनका को अपनी दादी के पास भोपाल भेज दिया था। जुलाई उन्नीस सौ चौहत्तर में मेनका भोपाल से लौटी और उसी महीने की उनतीस तारीख को दोनों की सगाई हो गई। इस मौके पर इंदिरा ने मेनका को एक सोने का सेट और साड़ी गिफ्ट की।
इसके कुछ समय बाद ही संजय का हर्निया का ऑपरेशन हुआ। इस दौरान मेनका सुबह कॉलेज अटेंड करती और शाम को एम्स में संजय से मुलाकात करने जाती। अस्पताल से डिस्चार्ज होने के बाद तेईस सितंबर उन्नीस सौ चौहत्तर को दोनों की शादी हुई। इस मौके पर इंदिरा ने मेनका को गोल्ड सेट और इक्कीस साड़ियां गिफ्ट की। इनमें से एक साड़ी खादी की थी और इसकी खास बात यह थी कि इसे खुद जवाहरलाल नेहरू ने जेल में रहते हुए चरखे पर बुना था। उसके लिए सूत काटा था चरखे पे। इंदिरा ने उन्हें अपनी मां कमला नेहरू की अंगूठी भी तोहफे में दी थी। रशीद किदवई ने अपनी किताब चौबीस अकबर रोड में एक किस्से का जिक्र किया है। वो लिखते हैं, एक रोज मेनका संजय की बात पर इतना गुस्सा हुई कि उन्होंने शादी की अंगूठी निकालकर उनकी ओर फेंक दी थी। इस बात पर इंदिरा को काफी गुस्सा आया। किदवई लिखते हैं कि वहां मौजूद सोनिया गांधी ने उस अंगूठी को उठाया और ये कहकर रख लिया कि वो प्रियंका के लिए इसे संभालेंगी। The Sanjay story में विनोद मेहता एक और किस्सा बताते हैं। मेहता लिखते हैं कि घर पर संजय और राजीव में कम ही बात होती थी। एक रोज सब लोग ब्रेकफास्ट पर बैठे थे। उस समय वहां बी के नेहरू और उनकी पत्नी फ्लोरी गांधी भी मौजूद थी। सब सामान्य था कि अचानक संजय ने अपनी थाली फेंक दी, गुस्से में खड़े हुए और अपने कमरे की ओर चले गए। वो मेहता लिखते हैं कि संजय के गुस्से की वजह यह थी कि सोनिया ने अंडे उनके कहे अनुसार पकाए नहीं थे। इंदिरा ने यह सब देखा और वो चुपचाप बैठी रही। इसी किस्से के साथ आज की tarikh यहीं पर समाप्त होती है। आज के लिए इतना ही। अगले एपिसोड में आपसे फिर मुलाकात होगी, इस कामना के साथ विदा लेते हैं। tarikh का ये एपिसोड लिखा था हमारे साथी कमल ने और कैमरे पे इसे रिकॉर्ड किया था हमारे दोस्त जतिन ने। देखते रहिए The Lallantop.